अस्सलामुअलैकुम। आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ White Butter Chicken की रेसिपी। रेड butter chicken तो आपने काफ़ी बार बनाया होगा, लेकिन उसे बनाने में हमें थोड़ा सा टाइम ज़्यादा लगता है, लेकिन ये बहुत ही क्विक और बहुत ही ईजी सी रेसिपी है, लेकिन टेस्ट इसका बहुत ही बेहतरीन होता है और इसे बनाना काफ़ी आसान है, झटपट बन के तैयार हो जाता है। तो चलिए इसकी रेसिपी देखते हैं, इसे हम कैसे बनाएंगे। तो इसे बनाने के लिए सबसे पहले हमें एक paste बनाना है, जिसमें हमने एक मुट्ठी हरा धनिया लिया है, काजू ले लिए हैं 8 से 10 और हरी मिर्ची ले लेंगे 4 से 5 और इसका फाइन paste बना लेंगे थोड़ा सा पानी डालकर। और 500 ग्राम मैंने यहाँ पर chicken लिया है और जो ग्रीन paste हमने बनाया है ये हमें इसमें ऐड कर देना है। हरा धनिया बिल्कुल ऑप्शनल है, आप चाहें तो स्किप भी कर सकते हैं, सिर्फ काजू और मिर्ची का paste बनाकर डाल दें। और आधा नींबू का रस निचोड़ देंगे और दही डालेंगे हम 3 से 4 टेबल स्पून। आधा कप मैंने दही ली है तो आधा दही अब इसमें यूज़ करेंगे 3 से 4 टेबल स्पून और बाकी का दही हम बाद में यूज़ करेंगे। और 1 टेबल स्पून भर के अदरक लहसुन का paste, 1 टीस्पून नमक, 1 टीस्पून ज़ीरा पाउडर, आधा टीस्पून garam masala powder और 1 टीस्पून white pepper powder डालकर इसे अच्छे से मिक्स करके मैरिनेट कर देंगे हम कम से कम 30 मिनट के लिए। White pepper powder आपके पास नहीं है तो आप काली मिर्ची का पाउडर भी डाल सकते हैं, लेकिन काली मिर्ची को फिर कूट के डालें, नहीं तो फिर Gravy हमारी काली हो सकती है। और chicken जब मैरिनेट हो जाए तो अब इसे हम फ्राई करेंगे। तो एक पैन में 2 से 3 टेबल स्पून तेल लेंगे और chicken को पहले हाई फ्लेम पे हम 2 से 3 मिनट तक दोनों साइड से हम, अ, इस तरह से गोल्डन कलर आने तक फ्राई कर लेंगे। जब इसमें एक अच्छा सा कलर आ जाए तो अब इसे हम ढक देंगे और ढककर इसे हम कम से कम 20 मिनट तक कुक करेंगे लो फ्लेम पे, ताकि chicken हमारा बहुत अच्छे से गल जाए। इसकी सारी कुकिंग हमें अभी ही करनी है, तो इसलिए कम से कम 20-22 मिनट तक इसे कुक कर लें लो फ्लेम पे। तो ये देखें chicken हमारा बहुत अच्छे से कुक हो चुका है, बहुत अच्छे से ये गल चुका है। तो अब इसमें एक स्मोकी सा फ्लेवर देने के लिए इस तरह से हम ग्रिल करेंगे। आपके पास अगर ग्रिल रेड नहीं है तो आप चाहें तो इसमें कोयला डालकर भी एक स्मोकी फ्लेवर दे सकते हैं, या फिर ये ऑप्शनल है, आप चाहें तो स्किप भी कर सकते हैं। बस ये स्टेप करने से क्या होता है कि chicken में एक अच्छा सा स्मोकी सा फ्लेवर आ जाता है। तो ये देखिए chicken हमारा ग्रिल हो चुका है। Chicken को अभी साइड में रखेंगे और जिस पैन में हमने chicken को फ्राई किया था उसी पैन में बाकी का मैरिनेट किया हुआ मसाला जो बचा था वो हम अच्छे से भून लेंगे और इसे अच्छे से भून लेंगे। जब तक ये जो मसालों से तेल अलग नहीं होने लगता तब तक इसे भून लेंगे। और अब इसमें बचे हुए दही भी डाल देंगे। 3 से 4 टेबल स्पून दही है ये। और दही को जब डालेंगे तो फ्लेम को लो कर देंगे ताकि दही हमारा फटे नहीं। और दही के साथ भी मसाला अच्छे से भून लेंगे। 1 टीस्पून चाट मसाला पाउडर डाल देंगे, इसे बहुत अच्छा टेस्ट आता है Gravy में। और अब इसमें डालेंगे हम फ्राई किए हुए chicken और आधा कप इसमें डालेंगे हम फ्रेश cream और 2 से 3 टेबल स्पून डालेंगे हम butter, क्योंकि butter chicken है तो butter तो जाएगा ही अच्छी क्वांटिटी में। और फ्रेश cream में भी आप ज़रा भी कंजूसी नहीं करें, नहीं तो फिर जो आपकी Gravy है वो खट्टी हो सकती है। Cream अगर आप अच्छी क्वांटिटी में यूज़ करते हैं तो इसका जो सारा बैलेंस है मसालों का वो लेवल में होता है, तो आप cream में कंजूसी बिल्कुल नहीं करें।
और अब इसे अच्छे से मिक्स करके दो मिनट और कुक कर लेंगे और फ्लेम को कर देंगे ऑफ और इसे गर्मा गर्म कर लेंगे सर्व। तो आप इसे पराठे, naan, चपाती वगैरह के साथ सर्व करें, बहुत ही मज़े की रेसिपी है और बनाना भी काफ़ी आसान है। तो उम्मीद है रेसिपी आपको ज़रूर पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक एंड शेयर करना ना भूलें अपनी फैमिली एंड फ्रेंड्स में। और चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।